तो फ्रेंड्स, लर्निंग के नए अंदाज में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CAST IRON के टाइप के बारे में। CAST IRON के कौन-कौन से टाइप होते हैं तथा उसमें कार्बन की परसेंटेज कितनी होती है, प्रॉपर्टी क्या चेंज होता है तथा वे कौन-कौन से यूज में आते हैं, उनका यूज क्या है, उन सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो सबसे पहले CAST IRON के टाइप के बारे में जानते हैं कि CAST IRON के बारे में पढ़ेंगे। जैसे Grey cast iron है, Grey cast iron में कार्बन की जो परसेंटेज होती है वो तीन से लेके तीन दशमलव पाँच परसेंट होती है, ठीक है। और इसमें कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होती है, low tensile strength, high compressive strength but no ductility. It can be easily machined, इसको आसानी से आप मशीनिंग कर सकते हैं, ठीक है। Grey cast iron को आप आसानी से मशीनिंग कर सकते हैं। अब इसका यूज कहाँ होता है, तो देखिए Grey cast iron का, CAST IRON का यूज जो है इंजन सिलेंडर ब्लॉक में किया जाता है। जो हमारा जो इंजन होता है जिसमें पिस्टन मूव करता है, तो उसका जो ब्लॉक होता है वो Grey cast iron का बना होता है। फ्लाई व्हील बनाने में Grey cast iron का यूज होता है। उसके अलावा गियर बॉक्स चेचेज वगैरह बनाने में Grey cast iron का यूज किया जाता है। मशीन टूल्स पेस्ट वगैरह बनाने में भी इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है white cast iron. White cast iron में कार्बन की परसेंटेज कम हो जाती है, कितना, वन पॉइंट सेवन फाइव से टू पॉइंट थ्री परसेंट इसमें कार्बन होती है। और इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है, it has a high tensile strength, ठीक है, टेंसाइल स्ट्रेंथ हाई होता है और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लो होता है। देखिए ये जो है grey cast iron white iron देखिए बिल्कुल इसके उल्टा है। इसमें क्या है, low tensile strength but high compressive strength. यहाँ पे हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ पर लो को कंप्रेसिव स्ट्रेंथ रहेगा। इसका यूज कहाँ किया जाएगा, इसका यूज किया जाता है बियरिंग सरफेसेस वगैरह बनाने में, बियरिंग के सरफेस वगैरह बनाने में white cast iron का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है chilled cast iron. Chilled cast iron it is a white cast iron produce by quick cooling. And देखिए इसके नाम से ही आपको पता चलेगा चिल्ड। चिल्ड मतलब क्या, जब आप लोगों को पता होगा कि जब कोई चीज़ रेड हॉट होता है, गर्म होता है, उसको तुरंत पानी में सडन ठंडा करते हैं, उसका टेम्परेचर तुरंत जो क्विक चेंज होता है, मतलब कम होता है, तो उसी को हम लोग चिल्ड CAST IRON बोलेंगे। यानी CAST IRON को अगर चिल्ड कर, अगर हम white cast iron को ही अगर क्विक कूलिंग करते हैं तो वो चिल्ड CAST IRON में बदल जाता है। अब देखिए इसको चिल्ड होने का मतलब है कि इसमें क्या होगा, इसमें कौन-कौन से प्रॉपर्टी आ जाएगी। Quick cooling is generally called chilling and the iron so produce is known as chilled cast iron. इसमें जो, जो हार्डनेस होती है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। चिल्ड में हार्डनेस मटेरियल का बहुत ही अच्छा हो जाता है और मतलब वियर एंड टीयर नहीं होगा उसमें। नेक्स्ट है मोल्टेड CAST IRON. देखिए moulted cast iron it is a product in between grey cast iron and white cast iron in composition, colour and general property. देखिए मोल्टेड, मोल्टेड जो CAST IRON होता है ये Grey cast iron और white cast iron के बीच का समझ लीजिए कि ये उसका कंपोजिशन होता है।
नेक्स्ट है malleable cast iron. Malleable cast iron, finally malleable cast iron, देखिए इसके नाम से ही आपको पता चलेगा मैलिएबल मतलब मैलिएबल मीन्स क्या, मैलिएबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, यानी आप उस पर, अ, मीन्स फोर्स अप्लाई करोगे तो वो क्या होगा, वो मैलिएबल हो जाएगा, मीन्स फैल जाएगा, एक, एक थिन सीट्स के रूप में फैल जाएगा। तो ये इसको हम लोग मैलिएबल, इसलिए इसका नाम जो है मैलिएबल cast iron बोलते हैं। इसमें डक्टिलिटी होती है, ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो आसानी से फैल जाता है। और देखिए malleable cast iron है इजीली वर्केबल, इस पर आसानी से वर्क किया जा सकता है, वर्क करने के योग्य होता है, workable. It is typically created using heat treatment process on white cast iron. जब white cast iron में जब हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं तो हमको मैलिएबल cast iron बदल, cast iron मिल जाता है। ठीक है, आपको पता होगा कि मैंने क्या बताया, white cast iron में क्या होता है, high tensile strength, low compressive strength, और उसमें जो है, उसमें जो हार्डनेस होती है वो ज़्यादा होती है। जब उसमें हीट ट्रीटमेंट करेंगे तो उसमें थोड़ी डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी आ जाएगी, जिसकी वजह से मटेरियल को फ्लो होने में अगर उस पर फोर्स अप्लाई किया है तो वो आसानी से फैल जाएगा, यानी फैलेगा थिन सीट्स के रूप में। तो white cast iron is heated treated, um, heated treated from up to two days after which is cooled. ठीक है, गर्म करने के बाद में इसको कूलिंग किया जाता है, बहुत स्लो प्रोसेस में कूलिंग किया जाता है। When finished, malleable cast iron can be bent and manipulated to achieve unique shape and size. Malleable cast iron को जब हम बेंड करते हैं या फिर जिस, जिस फॉर्म में भी हम उस पर फोर्स अप्लाई करके वो शेप या फिर वो साइज में हम लोग ला सकते हैं। इसका यूज कहाँ होता है? एक्सेल बेयरिंग में, ट्रैक व्हील्स में, ऑटोमोबाइल और क्रैंकशाफ्ट में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है डक्टाइल cast iron. तो इसके आप नाम से पता चलेगा डक्टाइल, यानी इसमें डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी होगी ही होगी। अब इसमें कार्बन की परसेंटेज पहले देख लेते हैं। कार्बन की परसेंटेज तीन से चार परसेंट होता है। देखिए मैंने सब में कार्बन की परसेंटेज लिखा है, मतलब एग्जाम में जो है ना ये क्वेश्चन आता है कि डक्टाइल cast iron में कितना कार्बन की परसेंटेज होती है या फिर Grey cast iron में कार्बन की परसेंटेज कितनी होती है, वो पूछता है। तो ये थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट है और उसका प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी और वो कहाँ पे यूज किए जाते हैं, ये तीन चीज़ें आप इसके बारे में अगर समझ लिए, मतलब जान गए, तो इससे अलग कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा। देखिए इसमें, अ, कार्बन की परसेंटेज तीन से चार परसेंट होती है और, अ, सिलिकॉन की परसेंटेज वन पॉइंट एट से टू पॉइंट एट परसेंट होती है। टीनी अमाउंट ऑफ पॉइंट जीरो टू से point zero one percent magnesium and only point zero two से पॉइंट जीरो फोर परसेंट तक cerium added to this alloy. ठीक है, ये जो परसेंटेज है जब कंटामिनेंट्स है वो आपको थोड़ा याद कर लेना है।
फिर क्या बोल रहा है, these alloy slow the growth of graphite participant participants by bonding to the edge of graphite planes. ठीक है, ये एलॉय जो है ग्रेफाइट पार्टिसिपेंट के ग्रोथ में, ग्रोथ को स्लो करता है। Alloy slow the growth of graphite participant by bonding to the edge of graphite plane. Graphite planes के जो एज को बॉन्डिंग के द्वारा ये क्या करता है, ग्रेफाइट पार्टिसिपेंट के ग्रोथ को स्लो कर देता है। इसकी वजह से इसमें डक्टिलिटी आ जाती है। डक्टिलिटी मतलब क्या होता है, जब हम उस पर, जब हम उसको खींचेंगे, ठीक है, तो वो एक मीन्स वो खींचता जाएगा, खींचता बोले तो थिन रॉ वायर के रूप में फैल जाएगा, खींच खींच जाएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डक्टाइल CAST IRON. यूज कहाँ होता है, तो इसका यूज किया जाता है गियर बनाने में, कैम शाफ्ट वगैरह में, कैम कैम शाफ्ट और क्रैंक शाफ्ट दोनों में भी, दोनों में जो है डक्टाइल CAST IRON यूज किया जाता है बनाने में। तो उम्मीद है दोस्तों आपको CAST IRON के टाइप के बारे में जानकारी मिल गई होगी। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसी ही वीडियो के अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।